शांत रहें। सिंप्लीफिकेशन पढ़ने के बाद जो भी बच्चे नए हैं उन्होंने सिंप्लीफिकेशन में जहाँ से भी स्टार्ट किया उससे कोई मतलब नहीं है। नंबर सिस्टम अगला टॉपिक अपने आप में नया, ठीक। लेकिन ये सब टॉपिक कुछ अंडरस्टैंडिंग टाइप के टॉपिक है, मतलब जिनमें मैथमेटिक्स की समझ काम आती है। जहां पर कोई rules and regulations based question आएगा, कोई रूल नया बताना होगा या पीछे संबंधित होगा, तो दो केस होंगे भाई, पीछे संबंधित होगा मैं बोल दूंगा भाई ये मैं पढ़ा चुका हूँ, आप उसको पीछे क्लासेस से देखिए, और अगर नया होगा तो मैं पूरा प्रॉपर लिखाऊंगा, ठीक है। लेकिन मैक्सिमम क्वेश्चन आपको ऐसे मिलेंगे जो समझने समझ मतलब जिसका डेवलप आपको ये करेंगे कि आप कैसे वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करें। जैसा कि याद होगा पिछली क्लास में मैंने कहा था कि नंबर सिस्टम एक ऐसा टॉपिक आएगा जो आपको वर्ड प्रॉब्लम सॉल्व करना सिखाएगा। मतलब नंबर सिस्टम आपको सिखाता है कि कैसे क्वेश्चन की लैंग्वेज से इक्वेशन बनाई जाती है, अपने क्वेश्चंस के थ्रू छोटे छोटे सवाल जो भी हैं उनके थ्रू। अच्छा, उसके अपने टॉपिक के भी क्वेश्चन है, ऐसा नहीं कि वो टॉपिक नहीं है, वो एज आ इंप्रूवमेंट ही आपको दिया जा रहा है, ऐसा बिल्कुल नहीं, वो टॉपिक भी है, लेकिन उसके क्वेश्चन ज्यादातर इस बात के लिए है कि क्या क्वेश्चन की बात को आप समझ पाए। यहीं से अर्थमेटिक की दिशा तय होती है। मतलब परसेंटेज, रेशियो, ये सब बेसिक टॉपिक्स भी आपको पढ़ने को मिलेंगे, लेकिन काफी कुछ नंबर सिस्टम्स करते करते हम वर्ड प्रॉब्लम्स को पढ़ना, समझना और उनको इक्वेशन फॉर्म करना सीख जाते हैं। ये यहां से डेवलप करता है कि हमने आपको कल की क्लास, पिछली क्लास में जैसे कहा था कि अगर आपको कोई क्वेश्चन आपने पढ़ा और आपको ये नहीं समझा कि क्या कह रहा है, तो दोबारा पढ़िए और आप क्वेश्चन को बस ऐसे समझिए जैसे कोई सामने बैठ के कुछ कह रहा है। सिंप्लीफिकेशन खत्म होने के बाद फिर ये आप आगे के जितने भी टॉपिक हैं उनमें आपको ये चीज डेवलप ही करनी पड़ेगी, नहीं तो सरल से सरल सवाल आपको नहीं आएगा और आपको लगे ये बात तो आपने कल बताई थी। ये होगा क्योंकि हर क्वेश्चन किसी में मान लीजिए ए कहा गया, बी कहा गया, और उसी बात की उसी कंसेप्ट को यूज करते हुए अगले क्वेश्चन में उसने कह दिया गोपाल और श्याम। तो जो लोग उस बात को ऐसे समझेंगे कि क्वेश्चन कह क्या रहा है, उनको दोनों सवाल एक लगेंगे कि अरे वो ए बी था, वहां ए बी को दे, दे रहा था या ले रहा था, जो भी, ये यहां गोपाल और श्याम की बात की गई है, ठीक। लेकिन जो लोग क्वेश्चन की लैंग्वेज नहीं समझेंगे, सिर्फ ये सोचेंगे इसका सोल्यूशन ये होता है, इसका सोल्यूशन ये होता है, इसका सोल्यूशन ये होता है, उन्हें हर सवाल अलग अलग लगेगा, आगे पीछे जरा सा भी होगा तो गलत अलग अलग लगेगा। ये बात आप खुद देखेंगे, आपके बैच में आप में से ही बहुत सारे लोग उसी लॉजिक पर उसी बात के डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस पे हाथ उठा रहे होंगे, डाउट पूछ रहे होंगे, और उसकी सिर्फ एक वजह होगी कि वो क्वेश्चन को उस तरह नहीं देख रहे हैं जैसे मैं दिखाना चाहता हूं, ठीक है। तो अगर आपको शुरू में दिक्कत होगी तो श्योर है दिक्कत होगी, लेकिन अगर आप इस बात को डेवलप करना चाहेंगे, मेहनत करना चाहेंगे, करेंगे तो डेवलप भी हो जाएगी। और ये श्योर है कि जितने भी लोग बैठे, ये प्रयास तो सभी का है कि चीजें हमें आने लगे, हम सबसे अच्छे नंबर लाएं और सभी लोग अच्छा करें।
कुछ लोग होते हैं जो जो घर से जब निकलते हैं तो उनसे कहा जाता है कि अच्छा ठीक है वहाँ पढ़ लो, तो कहते हैं देखो देखो Arth Academy वाले सर भी नहीं पढ़ा पाए, हमने कहा था कि हमसे हमसे नहीं पढ़ना। तो वो कुछ लोग अगर ऐसे हों तो भाई उनका कुछ नहीं हो सकता, लेकिन बाकी का लगभग प्रयास यही रहता है कि हम सीखने आए। तो जैसे मैं बोल रहा हूं उसको एज it is follow करिए। अगर आपको उसमें कोई सुधार लगता है कि मैं सर ऐसे करता हूं, क्या ये भी रास्ता सही है, आ जाइए क्लास के बाद। अगर आपकी बात बिल्कुल सही होगी और हम उस बात पे सुधार कर पाएंगे तो सुधार करके बता देंगे, नहीं ऐसे नहीं ऐसे कर लीजिए। और अगर आप सही होंगे तो भी सही, और गलत होंगे तो मैं सीधे कह दूंगा नहीं नहीं ये सही नहीं है, लॉन्ग टाइम आप वहां जाके फंसेंगे, या लॉन्ग टाइम इस आदत को डेवलप करके आप इस केस में बताइए क्या करेंगे, तो आपको खुद ही लगेगा हाँ इस केस में इस, अगर इस व्यवस्था से हम चलेंगे तो इस केस में हम आंसर नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से अगर आपको लगता है कि नहीं मैं आप कोई नई स्ट्रेटजी अपनाते हैं और आपको लगता है डिस्कस की करनी चाहिए, उसमें कोई डाउट और आपको लगता है आपको पूर्ण विश्वास है आप नई स्ट्रेटजी चलाते हैं तो आप चलाइए, कोई दिक्कत भी नहीं। मेन टारगेट है हमें सीखना है, हमें क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, हमें अपनी अंडरस्टैंडिंग बनानी, ठीक। लेकिन फिर भी जिनको दिक्कत होती है वो इस तरह से अगर चले तो चीजें आसान लगेंगी, ठीक। नंबर सिस्टम की शुरुआत करते समय एक बहुत बेसिक रूल आता है जिसको हम यूनिटरी मेथड कहते हैं। जैसे यूनिटरी मेथड में आप जानते हैं कि अगर हमसे कह दिया जाए कि फाइव एक्स बराबर दो हजार रुपए है, ठीक है, या पांच एक्स बराबर दो हजार रुपए है, या ऐसा कह दिया कि पांच दिन में हम दो हजार रुपए कमाते हैं, तो बताओ हम तीन दिन में कितने हजार रुपए कमाएंगे। तो ऐसी कंडीशन हम कहते हैं वन बराबर या वन एक्स बराबर two two hundred upon five. फिर हम कहते हैं भाई थ्री डेज का चाहिए तो थ्री एक्स पूछा गया तो थ्री का मल्टीप्लाई तो two hundred upon five into three, ऐसे करके हम खूब करते रहते हैं। इस चीज को थोड़ा सा तीन लाइन में करने पर समय लगता था, तो कभी जब मैं अपनी तैयारी करता था तब मुझे लगता था कि नहीं इसको सुधार करना चाहिए, ये तो बहुत टाइम ले लिया था। और इस बात का यूज पूरी अर्थमेटिक में आप मान के चलिए कि लगभग साठ परसेंट क्वेश्चन में होता है, सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन अंत में जाके इसी बात पर रुकते जरूर, मतलब शुरू हो कहीं से भी हो, एट द एंड इस बात पे जरूर पहुंचते हैं। अच्छा, रीजन बीइंग ये रहता है, अब हमारा चैप्टर शुरू हो चुका है, मतलब अब सारी बातें खत्म, नहीं तो लोग सोच रहे हैं अभी भी समझा रहे हैं, समझाने वाला पार्ट खत्म हो गया, जो समझाना था समझा दिया, उसको मान लो, ठीक है, चैप्टर स्टार्ट है। जगह जगह हम ये देखेंगे कि हम अपने तरीके से यूनिट एज्यूम करेंगे, संख्याएं मानेंगे। राम की आय थी तो हम तुरंत कहेंगे माना राम की आय पांच सौ रुपए, फाइव हंड्रेड यूनिट से, एक्स नहीं मानेंगे, वो एकेडमिक मानते थे। यहाँ हमारी अपनी डिजिट चलेंगी ताकि हमारी कैलकुलेशन शॉर्ट हो। तो जगह जगह जब हम ऐसा मानेंगे तो एट द एंड क्वेश्चन जाके यूनिटरी मेथड का एक एक नियम का प्रयोग करेगा और एंड करेगा। तो ये बात बहुत बार यूज होती थी, जगह जगह हम क्वेश्चन देखते थे, इस तरह से चीजें आती थी, तो मुझे ऐसा लगा कि नहीं इसको कुछ करना चाहिए। मुझे सबसे अच्छा क्या लगता है कि भाई देखो ऐसा है कि हमें पांच था, अच्छा ठीक है, फिर हमें तीन चाहिए था, तो अगर हम यूनिटरी मेथड की इस स्टेप को थोड़ा देखें ध्यान से तो हमको एक चीज समझ में आती है कि तीन यूनिट चाहिए था, थ्री एक्स तो, तो ऊपर आया है, पांच नीचे आया। तो हमने एक चीज बनाई कि भैया ये पांच बराबर दो सौ है, और हमें फॉर एग्जांपल तीन बराबर चाहिए, वैसे रेशियो में ये बात अलग तरीके से भी सिखाई जाएगी। तो हम क्या करते थे कि ये हमसे पूछा गया है, तो हम ती जो पूछा जाए ऊपर बताया जाए नीचे इनटू वैल्यू, एक्चुअल वैल्यू, ठीक। अब हम इसको आराम सॉल्व करेंगे, हमें अपना आंसर मिल जाएगा, और क्योंकि ये वही स्टेप बन जाएगा, यूनिटी मेथड का लास्ट स्टेप था, तो हमें लिखना कुछ नहीं पड़ेगा, ये हमारा तो सिर्फ क्वेश्चन था, ये स्टेप हम डायरेक्ट सोच पाएंगे। तो इसको हम याद रखेंगे कि पूछा जाए ऊपर बताया जाए नीचे into value, PJU BJN upon into value, ठीक। तो इसका प्रयोग खूब करेंगे जगह जगह जहां पर हम इस बात का सिचुएशन पाएंगे। अच्छा, एग्जैक्टली ये होता ही है, ये कुछ और नहीं है, ये रेशियो ही है। जैसे रेशियो में हम करते हैं कि पहले फाइव था, अब थ्री हो गया, तो फाइव बराबर अगर दो सौ है तो थ्री बराबर बता दो। तो एक तो एकेडमिक मेथड है, फाइव एक्स माना अनुपातिक गुणांक, माना ratio constant is x, let that the ratio constant is x, ठीक है। तो एक्स माना तो फाइव एक्स हुआ, फाइव एक्स बराबर टू हंड्रेड, एक्स बराबर फोर्टी, फिर रखा थ्री एक्स, तो एक्स का मान रख दिया। ऐसे तो करते हैं एकेडमिक में आप, पर उसी बात में जब एक्स का कटना तय है तो एक्स को लेके क्यों चला जाए। तो हम कहते हैं फाइव एक्स मत बोलो, फाइव फाइव यूनिट बोलो, पांच यूनिट बराबर दो सौ, तीन यूनिट बराबर क्वेश्चन मार्क, ठीक। तो पांच यूनिट बराबर दो सौ, तो एक यूनिट बराबर, यहां जो एक यूनिट हम मैं बोलता हूं ये अनुपातिक गुणांक है जिसको हम एक्स कहते थे, और आज हम उसको एक मतलब वन कह रहे हैं। कभी कभी ऐसा होगा जहां पर हम उसको वन नहीं कह पाएंगे क्योंकि वन एक कांस्टेंट नंबर है। जब इस बात पर थोड़ी दिक्कत आएगी धीरे धीरे सीख जाएंगे। जैसे राम क्या है श्याम से डबल है, तो हम कहते हैं हम एक्स और टू एक्स भी मान सकते हैं और वन रेशियो टू भी मान सकते हैं। लेकिन अगर कह दिया जाए कि राम क्या है श्याम से दुगने से दो रुपए अधिक है, तो फिर आप तो फिर आप वन और थ्री नहीं मान सकते या वन और फोर नहीं मान सकते। दुगने से दो रुपए अधिक, तब आप वन और फोर नहीं मान सकते। तो आपके पास सिचुएशन ये होगी कि तब आप उसको x two x plus four माने, टू एक्स प्लस टू माने, मतलब जैसी जरूरत है, तब हमारे पास ये रास्ता होगा कि उसको सिचुएशन के अकॉर्डिंग मान लिया जाए, ठीक है। तो कुल मिलाकर अगर हमारे पास सिचुएशन ये है कि आपका एक नंबर एक्स है तो उसको दुगने से दो रुपए अधिक, तो ये आपका अब तब आप एक्स और उसको टू एक्स करके टू एज्यूम करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर आपने वन रुपए और फिर दो रुपए और फिर दो जोड़ दिया तो गलत हो जाएगा, दुगने से अधिक बोला गया था। दस हो सकता है दस रहा हो, दस से बीस, बीस से दो बारह, पता नहीं बाईस, पता नहीं। तो हम तब आप जब ये एडिशन सब्ट्रैक्शन आ जाएगा तो रेशियो वर्क नहीं कर पाएगा, क्योंकि रेशियो में एडिशन सब्ट्रैक्शन अलाउड नहीं होता है। रिलेट करिए, क्या आपने कभी किया है कि रेशियो वन टू टू ऊपर एक जोड़ दो नीचे दो जोड़ दो, कभी किया है ऐसा? एडिशन नहीं अलाउड है। लेकिन अगर आपका आपसे कहा जाए कि दोनों में दो का मल्टीप्लाई करो तो आप कहते हैं हाँ सही है, तो मल्टीप्लीकेशन अलाउड है, एडिशन सब्ट्रैक्शन अलाउड नहीं है, क्वाड्रेटिक अलाउड नहीं है।
क्योंकि जैसे आप रेक्टेंगल जब आप पहुंचेंगे एरिया वगैरह के केसेस में, या आप देखेंगे दो नंबर का प्रोडक्ट है, तो जब आप एक नंबर को वन और टू मानेंगे तो प्रोडक्ट करके टू आएगा, लेकिन अगर आपको एक को एक्स और एक टू एक्स मानेंगे तो टू एक्स स्क्वायर आएगा, और जब स्क्वायर आएगा तो बाद में अंडर रूट लेने के लिए कहेगा, तो एक्चुअल से दिखा तो वही है, लेकिन अगर आपने एक्स लिया नहीं तो अंडर रूट लेने के लिए कहेगा नहीं, गलत हो जाएगा। नहीं मेरी बात समझे, क्वेश्चन करते करते इस तरह की गलतियां होंगी तो फिर आप दोबारा डाउट में आएंगे, फिर पूछिएगा, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अभी हम आपको चैप्टर की कुछ थोड़ी जगह जगह की चीजें उठा उठा के बता रहे हैं, उनको थोड़ा ध्यान सुनते जाइए। तो उस समय हम एक्स लेना हमारी मजबूरी होगा, जहां पर मल्टीप्लाई होगा, क्वाड्रेटिक होगा, एडिशन, ऐसा कोई केस बन रहा होगा जहां पर हमें कांस्टेंट के साथ हम नहीं चल पा रहे होंगे तो वहां पर मानेंगे। बाकी सारे केसेस में मैक्सिमम प्रयास हमारा होगा कि डिजिट एज्यूम की जाए कांस्टेंट फॉर्म में, ठीक। तो इस तरह से हम क्वेश्चन के साथ चलेंगे और फिर वही पूछा जाए ऊपर बताया जाए नीचे, जहां आपको इसके साथ कंफ्यूजन लगे तो एक बार यूनिटरी मेथड से कर लीजिएगा, फिर वापस आ जाइए। धीरे धीरे आपको कॉन्फिडेंस आने लगेगा पीजेयू बीजेएन पे, तो बस फिर उसके आगे चलते जाएंगे, ठीक है। तो जब आपको लगे कि नहीं अभी मजा नहीं आ रही तो आप यूनिटरी मेथड की तीन लाइनें तो सबको आती हैं, इसके साथ ट्राई करेंगे और फिर वापस आ जाएंगे। फिर एक दो बार लगेगा कि नहीं यहाँ दिक्कत हो रही तो यूनिटरी मेथड ट्राई करेंगे, फिर वापस आ जाएंगे, ठीक है। तो एक दो बार क्वेश्चन के साथ जाकर ये चीजें हो जाएंगी। तो कुल मिलाकर नंबर का एजम्पशन ये है, रूल्स रेगुलेशन कुछ लिखाने नहीं है क्योंकि चैप्टर की बात मैं पहले ही बता चुका हूँ। ये चैप्टर आपको वर्ड प्रॉब्लम्स को इक्वेट करना सिखाता है और उनको सॉल्व करना सिंप्लीफिकेशन सिखा चुका है, ठीक। तो अब सिर्फ हम क्वेश्चंस पढ़ते जाएंगे, चीजों को इक्वेट करते जाएंगे, इक्वेशन फॉर्मेशन देते जाएंगे, स्टेटमेंट एज्यूम करते जाएंगे, डेटा सॉल्व करते जाएंगे, उनको एनालाइज करते जाएंगे, ये हमारा प्रोसेस चलेगा, ठीक। पहले इसके सवाल के साथ आगे बढ़ते हैं। चलो, तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो ये कह रहा है, परीक्षा में एक छात्र को एक संख्या के फाइव बाई थर्टीन से गुणा करने के लिए कहा गया। In an examination the student was asked to multiply the number by five by thirteen but the parted with five by thirteen, मतलब उसने डिवाइड कर दिया। In this way the difference of 864 was found in the wrong answer and correct answer. What is the number that to be multiplied? किसी परीक्षा में एक छात्र को एक संख्या से फाइव बाई थर्टीन में एक लैंग्वेज पढ़ रहा हूं, आप जिस मीडियम से हो उस हिसाब से आप लैंग्वेज का एडजस्ट कर लें। फाइव बाई थर्टीन से मल्टीप्लाई गुणा करने के लिए कहा गया था, लेकिन उसने फाइव बाई थर्टीन से डिवाइड कर दिया। अब हुआ क्या, अब ध्यान समझना, एनालिसिस। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक नंबर था जिससे मल्टीप्लाई करने के लिए, मतलब ये समझ लो क्वेश्चन को इतने मन से पढ़ा जाए कि क्वेश्चन की प्योर भाषा कॉमा फुल स्टॉप के साथ नहीं याद करनी, ओवरऑल याद करना, थीम याद करना है, याद हो जाएगा एक ही बार में। नंबर है, उसने किसी नंबर से गुणा करने के लिए कहा, नंबर नहीं याद आ रहा ना मुझे, अभी मैंने भी पढ़ा, नहीं याद है क्या नंबर, लेकिन ये तो पता है कि एक नंबर से एक नंबर से मल्टीप्लाई करने के लिए कहा गया, फिर लेकिन गलती से उसने डिवाइड कर दिया, तो आंसर तो कंफर्म गलत हो जाएगा। कितना गलत हुआ ये बताया गया, ठीक। तो नॉर्मली अगर हम एकेडमी में होते तो शुरुआत करते हैं उसी तरह से कुछ, तो हम लेट करते हैं, let नंबर इक्वल्स टू एक्स माना, नॉर्मली एक्स आदत में है, ठीक है, आप एन ए कुछ भी मान सकते हैं। तो उससे कहा गया था कि काम करना कि आप इसमें फाइव बाई थर्टीन से मल्टीप्लाई करना। तो जो करेक्ट आंसर था वो ये था कि x is multiplied by five by thirteen, but उसने डिवाइड कर दिया। तो आपका x का जब फाइव बाई थर्टीन से डिवाइड करेगा तो हो जाएगा थर्टीन बाई फाइव, ठीक है। उसने कहा डिफरेंस, डिफरेंस मतलब होता है बड़े छोटा घटाना, हमें नहीं पता ये रॉन्ग आंसर है, लेकिन नॉर्मली समझ तो आई रहेगी कि बड़ा आएगा। तो आप जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो नीचे एलसीएम ले लें कितना, 65, ठीक है, और ये मल्टीप्लाई हो जाएगा 25 और माइनस 69, 169, और मॉडुलस क्योंकि डिफरेंस किया है तो नेगेटिव ले नहीं सकते, और एक्स अपनी जगह, एक्स भी तो आएगा। तो कुल मिलाकर कितना है 144 प्लस का 144 एक्स अपॉन 65, है ना। अगर हम इस बात का ध्यान रखते कि डिफरेंस बोला गया है तो फिर हम बड़े से छोटा घटाते, लेकिन हमने इस बात का ध्यान नहीं रखा तो डिफरेंस की वजह से मॉडुलस लगाया। डिफरेंस कभी भी निगेटिव नहीं होता, अंतर हमेशा पॉजिटिव होता। डिफरेंस वर्ड ही कहता है कि बड़े से छोटा घटाओ। किसको याद रखना कि आज से 20वीं 50वीं या किसी भी टॉपिक की किसी क्लास में आप हमसे ये कहें कि नहीं ए पहले कहा गया तो भैया ए माइनस बी होगा ना, कौन पहले कौन बाद में क्या कहा गया इससे कोई मतलब नहीं। अगर ए माइनस बी पूछेगा, ए को बी से घटाना है ये कहेगा तो ए माइनस बी करेंगे, लेकिन अगर वो डिफरेंस कह दिया है तो फिर, फिर अंडरस्टूड है, जो बड़ा होगा उससे घटेगा दूसरा। अगर ए बड़ा होगा तो ए माइनस बी होगा, बी बड़ा होगा तो बी माइनस ए होगा, ठीक। तो डिफरेंस हमेशा पॉजिटिव होता है, इसलिए बड़े से छोटा घटता है। अगर आप इस बात का ध्यान न रख पाए तो बाद में मॉडुलस लगा लें। फ्रैक्शन वगैरह के केस में कई बार ये दिक्कत आती है कि कौन जाके फ्रैक्शन को कंपेरिजन कराए कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। भाई अगर नंबर फ्रैक्शनल में मान लो आपसे कह दिया five by three minus two by three या समथिंग इसको इस तरह का वन होल टू बाई सेवन, तो आप पहले ये चेक कराएं कि कौन बड़ा है। क्यों चेक कराएं? सीधे सब्ट्रैक्ट करो, माइनस आए तो इग्नोर करो या मॉडुलस समझ लो, नहीं आई बात समझ में, ठीक है। लेकिन जब कांस्टेंट में होगा तो दिखाई दे रहा होगा, समझ आ रहा होगा, जैसे यहां समझ आ रहा था कि बड़ा होगा, ठीक है। तो इस केस में भाई हम बड़े छोटा घटा सकते थे, लेकिन हमने सीक्वेंस को ध्यान रखा, ऐसे रखा, बाद में मॉडल लगा लिया। पहले ये स्टेप वन, ये जो मैं बोलता जा रहा हूँ सब ध्यान रखने वाली बातें हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डिफरेंस ये क्रिएट हुआ, बट क्वेश्चन कह रहा है कि डिफरेंस जो है वो 864 है। ऐसे हम एक एकेडमिक में करते हैं 864, तो x इक्वल्स टू ये उधर जाएगा, सॉल्व करिए 390। आपने सिंपली सॉल्व किया, x का मान 390 आया, बात खत्म हो गई, आंसर आ गया। ये हमारा एकेडमिक मेथड है, ठीक। बड़ा इरिटेटिंग होता है जब आप क्वेश्चंस करने लगेंगे तो बाद में आपको बड़ा इरिटेटिंग लगेगा। पूरी अर्थमेटिक सीखने के साथ साथ आपको प्रॉफिट लॉस परसेंटेज जब इसमें एंट्री करेंगे तो सिंप्लीफिकेशन सबसे गंदा चैप्टर लगेगा, ठीक। तो जब हम यहाँ पहुंचते हैं तो कैलकुलेशन की इस वजह से हम इसको भी इग्नोर करना चाहते हैं। अब हम करना क्या चाहते हैं, देखो अब ध्यान, अब स्टार्ट होता है assumption the numbers by analysis according to the situation. जैसे हमने क्वेश्चन पढ़ा तो हमें ये समझ में आया कि जब हम फाइव बाई थर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन नीचे आएगा, और जब हम नंबर को फाइव बाई थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो फाइव नीचे आएगा। डिवाइड करेंगे तो उल्टा हो जाएगा ना फ्रैक्शन। इतना तो परसेंटेज सिंप्लीफिकेशन ने सिखाया ही है कि जब हम डिवाइड करेंगे तो फ्रैक्शन पलट जाएगी और जैसे फ्रैक्शन रिवर्स हो जाएगी तो थर्टीन बाई फाइव आ जाएगा। इसका मतलब जो नंबर है हमारा वो आपका डिवाइड होगा एक बार फाइव से, एक बार थर्टीन से। मतलब अगर नंबर हम ऐसा एज्यूम कर लें जो फाइव और थर्टीन दोनों से डिवाइड हो जाए तो हमारी समस्या खत्म हो जाएगी। याद रखना, दो चार दस सवालों को सीखने के बाद कोई हमसे ये नहीं कहेगा आपने मान कैसे लिया। एग्जैक्टली मैं आपसे पूछूंगा कि क्या एज्यूम कर लिया जाए, है कि नहीं भाई। आपका आप क्वेश्चन सॉल्व करें तो घर में क्या सोच रहे हैं, चलो क्वेश्चन में फंस गए, लेकिन एजम्पशन क्या किया जाए, कभी अगर नंबर को एज्यूम करना है तो क्या एज्यूम किया जाए, इतना तो आप सीख ही जाएंगे ना एक दो सवाल के साथ। तो ध्यान दीजिए, इसका मतलब हमने देखा कि नंबर ऐसा हो जाए, अगर ऐसा हो जाए कि फाइव और थर्टीन से दोनों से डिवाइड हो जाए तो हमारी फायदा ये रहेगा कि फ्रैक्शन नहीं बनेगी। अच्छा, फ्रैक्शन की कैलकुलेशन बड़ी कठिन होती है in comparison to constant addition subtraction. हमेशा देखिएगा एडिशन सब्ट्रैक्शन से सरल है, सोच के देखिए अपने अंदर जाके, एडिशन सब्ट्रैक्शन से सरल है, मल्टीप्लिकेशन डिवीजन से सरल है। फ्लो में हम करते जाते हैं हमको पता नहीं चलता, लेकिन आप सोच के देखिए मल्टीप्लिकेशन डिवीजन से सरल है और एडिशन सब्ट्रैक्शन से सरल है। और फ्रैक्शन की कैलकुलेशन कांस्टेंट से टफ है, मतलब कांस्टेंट की कैलकुलेशन फाइव प्लस थ्री करना हो, five by two plus three by four करना हो तो टफ है ना। तो हम फ्रैक्शन से डरते हैं हमेशा, तो हम फ्रैक्शन से बचने का ट्राई करते हैं, ठीक। अच्छा, एग्जामिनेशन जितने एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन है जो एग्जाम में आते हैं, आ सकते हैं, उनमें डेटा ऐसा प्लान किया जाता है कि फ्रैक्शंस की सिचुएशन में बनते समय आपका एलिमिनेशन कंप्लीटली हो जाए। ये एग्जामिनेशन Examinations में आपको देखने को मिलेगा, कुछ क्वेश्चंस को छोड़कर। कुछ क्वेश्चन से मतलब मतलब एग्जामिनर कभी जानबूझ के क्वेश्चन भी बनाता है कि नहीं अब कटेगा नहीं, जाओ अब नहीं एलिमिनेट होगा, अब तुमको डेसिमल में तो टू डिजिट तक सॉल्व भी करना पड़ेगा, वो भी अप्रोक्सीमेटली हम दे रहे हैं आंसर, आप सॉल्व करो, ठीक है। तो ये वो सिचुएशन होती है जब एग्जामिनर कुछ क्वेश्चन ऐसे प्लान कर रहा है जो आपको कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट कराएं, ठीक है। तो ये तो एग्जाम का पैटर्न है, उसको अपने हिसाब से देखना पड़ेगा, लेकिन ओवरऑल अगर ओरिएंटेड क्वेश्चन की बात करें तो इस तरह होते हैं। तो हमने क्या कहा कि अगर हम थर्टीन और फाइव दोनों का ध्यान रखते हुए नंबर को ऐसा एज्यूम कर लें तो हमें एक्स नहीं एज्यूम करना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन और क्वाड्रेटिक जैसा कोई केस नहीं है जो हमें इस बात के लिए लिमिटेशंस लगाए कि नंबर को आप बिना एक्स के नहीं मान सकते। समझ रहे हैं मेरी बात? ऐसी लिमिट भी लगाएगा तो भी मैं एक्स नहीं मानूंगा, तब भी मैं एक्स ले लूंगा। जैसे मान लो अगर हमें पता चला कि स्क्वायर होने वाला है और फिर पता चला टू से कट जाए थ्री से कट जाए, मैं एक्स नहीं सिक्स एक्स मानूंगा, ताकि हमारी उसमें भी कैलकुलेशन बचे बाद में। फिलहाल वापस आते हैं, तो नंबर यहाँ कांस्टेंट एज्यूम कर सकते हैं। तो एक बार थर्टीन से डिवाइड करना है, एक बार फाइव से डिवाइड करना है। तो हमने लेट किया द नंबर इज सिक्सटी फाइव, ये हमने लेट किया कि जो नंबर है वो सिक्सटी फाइव, ठीक है। हमने नंबर को सिक्सटी फाइव एज्यूम किया। स्टेप वन क्वेश्चन ने कहा, उससे कहा गया था मल्टीप्लाई करो, किससे, फाइव बाई थर्टीन से, तो इसका मतलब कितना आता, ट्वेंटी फाइव यूनिट। अंडरस्टूड, इसके साथ एक छुपा है, जब जरूरत होगी बाहर आ जाएगा, ठीक। Divide by five by thirteen, natural सी बात वन सिक्सटी नाइन, अंतर कुछ नहीं होगा, आएगा वही, लेकिन काफी कुछ आपको बचत महसूस होगी। डिफरेंस 144, दैट इज 864। हमारे अकॉर्डिंग 164 का डिफरेंस आया, बट एज पर क्वेश्चन 864 दिया गया है। डाउट लगे कि ये ऐसे कैसे 144 बराबर है 864, तो आप सोचो यहाँ से यहाँ चुपचाप बैठा बगल में, ठीक, अंडरस्टूड। मतलब ये जो हमने एज्यूम किया that is not constant, that is a variable, that is 65 unit. जैसे माना राम क्या है 100 रुपए है, एक, एक वस्तु को 20% लाभ पर बेचा गया, परसेंटेज को थोड़ा याद करिए, तो माना एक वस्तु का, अ, कॉस्ट प्राइस 100 रुपीज है। आप आराम से खूब करते हैं ऐसे सवाल, ठीक है, करेंगे जिन्होंने नहीं किए। तो ये आ गया। अब हमसे क्या पूछा गया ये, फिर हमारी वही बात वापस आ गई, कौन सी वाली, जो पूछा जाए ऊपर, बताया जाए नीचे, इनटू आपका और बात 390। अभी आपको कुछ सरलता नहीं महसूस होगी, आपको ऐसा नहीं लगेगा बहुत जादू कर दिया है, ठीक, लेकिन ये बेसिक प्लानिंग है जिसके अकॉर्डिंग हम इसके ऊपर धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएँगे, ठीक, नोट करिए। हम्म, नहीं अभी उसका जरूरत नहीं है। अब वैसे अगर देखा जाए तो हम इस बात पे थोड़ा सोच सकते हैं कि नंबर इसका मतलब ऐसा रहा होगा जो 13 से एलिमिनेट हो जाए, है ना, है ना, नंबर ऐसा रहा होगा जो 13 से एलिमिनेट हो जाए, तो 13 से एलिमिनेट होने वाला एक ही ऑप्शन पाया गया और बात खत्म हो गई। आएगा, इसका नंबर भी आएगा, पहुँचेंगे वहाँ तक भी, ठीक है। और वो इतनी छोटी बातें हैं जो चैप्टर के 10वें हिस्से के बराबर भी नहीं है, वो आप एक क्वेश्चन दो चार सवाल में अपने आप सीख जाएँगे, वो स्टूडेंट की अपनी अप्रोच होती है, ठीक है, हो गया।
चलो आई थिंक नोट कर लिया होगा। अगले सवाल पहुंचते हैं, देखते हैं क्या कहा गया। क्या जब किसी संख्या के 25% को दूसरी संख्या से सब्ट्रैक्ट किया जाता है तो दूसरी संख्या घटकर फाइव बाई सिक्स हो जाती है। कह रहा है पहली तथा दूसरी संख्या में अनुपात क्या है। तो अगर हम सिंपली देखें कि हमारे पास दो संख्याएं हैं, एक नंबर हमारा ए है, एक नंबर हमारा बी है। क्वेश्चन कह रहा है कि जब हम पहली संख्या के 25% को, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जब हम पहली संख्या के 25%, the 25% of the first number is subtracted from the second number, जब आप सेकंड नंबर से फर्स्ट नंबर के 25% को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो दूसरी संख्या जो सब्ट्रैक्ट होकर रिजल्ट बचता है, जो सब्ट्रैक्ट होकर रिजल्ट बचता है वो सेकंड नंबर का फाइव बाई सिक्स है, है ना। यहां तक पहुंच गए, थोड़ा सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। बी माइनस परसेंटेज हटेगा, नीचे हंड्रेड आएगा, है ना, इतना तो आता ही है। तो ये हो गया A by four, that's equal to B into five by six. इसको इस तरफ ले आओ तो हो जाएगा बी माइनस बी का फाइव बाई सिक्स और equals to A by four. थोड़ा और ध्यान देंगे तो आपके पास आएगा A by four that's equal to, है ना, एलसीएम समझ रहे हैं ना, तो आपका है बी बाई सिक्स। थोड़ा और ध्यान दें तो ए अपॉन बी बराबर equals to two by three, four ऊपर थ्री नीचे, टू इज टू थ्री। ये इस क्वेश्चन को करने का पहला मेथड है, जैसे आप सिंपली करते हैं। अभी सरल सवाल ही अपने आप में बहुत सरल है, उनमें भी कुछ ना कुछ ढूंढने का ट्राई कर रहे हैं। धीरे धीरे यही छोटी छोटी चीजें जुड़ जाएंगी और हमारा चैप्टर बनने लगेगा। तो ये कहा गया, हमने जैसा कहा वैसा लिखा कि भैया नंबर सेकंड बी था, ये हमारा फर्स्ट नंबर हमने माना था, ये हमारा सेकंड नंबर माना था, और इससे हम ये आपका ये ऐसे करते हुए हुआ और ये सॉल्व के लिए हमने ए अपॉन बी, ठीक है। अब थोड़ा ध्यान दीजिए, ए कह रहा है ए का 25% जब बी से सब्ट्रैक्ट होता है तो बी का फाइव बाई सिक्स बचता है। ये सब कुछ लिखना तो एक सोल्यूशन नहीं है, इसमें कुछ चीजें बिना लिखे सोचिए। जैसे नंबर बी जो है वो फाइव बाई सिक्स बचा, हर नंबर अपने आप में वन होता है। अगर फ्रैक्शन पॉइंट ऑफ व्यू देखा जाए वन, जैसे हम कहते हैं एक नंबर का आधा निकालो तो आधा बचेगा, वन थर्ड निकालो तो टू थर्ड बचेगा। तो fractionally every number is one और परसेंटेज में एवरी नंबर इज हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो अपने आप में नंबर, कोई पेन, कोई वस्तु, कोई आर्टिकल, सब कुछ हंड्रेड परसेंट है और फ्रैक्शनली वो वन है। आधा करोगे वन बाई टू निकल जाएगा, उसका आधा बचेगा। तो इसी तरह से कहने का मतलब ये हुआ कि जब नंबर का 25%, अगर आप 25% को सॉल्व करें तो B by four, A by four आ रहा था। ये सोच भी सकते हैं कि 25% मतलब चौथाई हिस्सा, 100% पूरा, 25% मतलब चौथाई हिस्सा, फोर्थ पार्ट। तो क्वेश्चन का ये मतलब हुआ कि जो बी है वो आपका फाइव बाई सिक्स बचा, बी जो है वो फाइव बाई सिक्स बचा, इसका मतलब वन बाई सिक्स गया। कहां गया? ए के वन बाई फोर के सब्ट्रैक्ट होने की वजह से। ए का twenty five percent that is A का वन बाई फोर। जब ए का वन बाई फोर हमने बी से सब्ट्रैक्ट किया तो बी का फाइव बाई सिक्स बचा। अगर बी का फाइव बाई सिक्स बचा इसका मतलब बी का वन बाई सिक्स गया। क्यों गया? ए के वन बाई फोर की वजह से। तो हम इसको सीधे लिख सकते हैं, इसका मतलब ए का जो वन बाई फोर है वो बी के five by one by six को गायब कर रहा है, तो हम यहां डायरेक्ट पहुंच गए। नहीं आई बात समझ में? मैं अभी बार बार कह रहा हूं, अभी आप दूसरे सवाल में एक छोटी छोटी बात पकड़ करके इनको जोड़ेंगे, बड़े सवालों को हल करेंगे और ये बातें आप अपने आप करने लगेंगे, तब हम कुछ और नया सिखा रहे होंगे, ऐसे चलते जाएंगे। तो इस स्टेप में आप डायरेक्ट पहुंचे कि ए का वन बाई फोर, बी का वन बाई सिक्स है, बस खत्म। ए इज टू बी बराबर टू इज टू थ्री। नहीं आई बात समझ में? चलो बढ़े आगे। हो गया क्वेश्चन नंबर थर्ड। ध्यान दें, क्वेश्चन पढ़ते हैं। किसी भिन्न के अंश और हर में टू टू थ्री का अनुपात है, मतलब न्यूमरेटर अपॉन अंश और हर में अनुपात का क्या मतलब हुआ? फ्रैक्शन तो अपने आप में अंश बटे हर होती है, मतलब fraction is already numerator upon denominator. तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में रेशियो का मतलब ही आप ये बता रहे हो कि फ्रैक्शन टू बाई थ्री है। सोचो, लैंग्वेज को सिर्फ टिल्ट तो किया जा रहा है, ये भी तो कह सकता था कि फ्रैक्शन टू बाई थ्री है, कह सकता था कि नहीं कह सकता था, लेकिन उसने क्या कहा, फ्रैक्शन के न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर मतलब अंश और डिनोमिनेटर मतलब हर, अंश और हर का अनुपात टू बाई थ्री, तो इसका मतलब फ्रैक्शन टू बाई थ्री। एक स्टेप फाइनल। आगे बढ़ते हैं। यदि अंश में से घटाया जाए तो परिणाम वह भिन्न है जिसका मान प्रारंभिक भिन्न का टू बाई थ्री है। प्रारंभिक भिन्न क्या है? ठीक, तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप सिंपली देखें तो आपसे कह रहा है किसी भिन्न, प्रारंभिक भिन्न का अंश क्या है, ठीक है, तो ये आपके दिया गया। अब देखो क्या हुआ, सब्ट्रैक्शन आ गया कांस्टेंट, बिना एक्स के काम नहीं चलेगा क्योंकि सब्ट्रैक्शन आ गया, एडिशन सब्ट्रैक्शन आते ही रेशियो इस बात को अलाउ करता ही नहीं है, तो बिना एक्स के काम चलेगा ही नहीं, ठीक। तो न्यूमरेटर और denominator two x upon three x, ये हमारी ओरिजिनल फ्रैक्शन है, ठीक। तो मतलब ओरिजिनल जो हमारी फ्रैक्शन हो गई वो हमारी हो गई two x upon three x. अब उसने कहा यदि अंश से सिक्स सब्ट्रैक्ट कर दिया जाए तो जो रिजल्ट है, जो रिजल्ट है वो परिणाम मतलब रिजल्ट द फ्रैक्शन प्रारंभिक फ्रैक्शन इनिशियल फ्रैक्शन का टू बाई थ्री है। तो इनिशियल फ्रैक्शन कितनी थी? टू बाई थ्री, और का टू बाई थ्री है तो टू बाई थ्री हो गया, ऑफ मतलब इंटू हो जाता बाद में, है ना। प्रारंभिक भिन्न तो अपने आप में टू बाई थ्री थी, वो तो हमने एक्स इसलिए इसलिए बाहर लाया, ratio constant that is x, उसको इसलिए बाहर आया ताकि हम सब्ट्रैक्ट कर पाए। तो two x two by three into two by three, तो अब आप सॉल्व करने पर उतरेंगे तो इस कंडीशन पाएंगे थ्री से थ्री एलिमिनेट हो ही जाएगा, ठीक है। इसको अगर इधर लाएंगे तो आपका हो जाएगा four x minus twenty four, नहीं एटीन है कि नहीं, बराबर फोर। तो सिक्स एक्स अब ठीक है, और बराबर फोर हुआ, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, सिक्स एक्स इक्वल्स टू, अब हम दोबारा करेंगे, यहां तक ठीक है, चलो यहां तक ठीक है। तो थ्री से थ्री एलिमिनेट हो गया, इधर आए तो आपका बचा क्या है, six x minus eighteen that's equal to four x कहाँ, और ये एक्स इधर था, यहाँ ये तो गायब था, चलो ठीक हो गया। अब इसको इधर लाए तो टू एक्स बराबर एटीन, तो एक्स इक्वल्स टू नाइन, ठीक। अब यहां पर आप सोचें, इसमें आपको सोच लेंगे, शॉर्टकट कर लेंगे तो नहीं हो पाएगा, क्योंकि ये सब्ट्रैक्शन का केस है। अब आपको एक्स के साथ ही जाना पड़ेगा, अब अपने आप की अपनी डिजिट काम नहीं करेंगी क्योंकि एडिशन सब्ट्रैक्शन का केस आ गया। और ये बात ऑलरेडी आपके आदत में है, मतलब आप भी नहीं करेंगे, बस थोड़ा सा उस बात को और ध्यान दे दीजिए कि कब हम ले सकते हैं कब नहीं दे सकते, तो अपने आप चीजें डिफ्रेंशिएट होने लगेंगी। यहाँ पहुंचे, आपसे पूछा प्रारंभिक भिन्न का अंश बताओ, तो अंश मतलब हो गया। क्वेश्चन नंबर आपका फोर, समझिएगा ध्यान से, पैमाना या स्केलिंग, क्वेश्चन नहीं समझना, ये सिस्टम समझना है। जैसे मान लो इंडिया का एक मैप आप लेकर आए, दो रुपए वाला नहीं, थोड़ा महंगा वाला, तो उसमें दो रुपए वाले में नीचे लिखा था नॉट टू बी स्केल, तो जो आप नॉर्मली पेपर प्रैक्टिस के लिए यूज करते हैं उसमें नीचे लिखा रहता है नॉट टू बी स्केल। उसका मतलब होता है कि ये स्केलिंग से नहीं बना है, मतलब आप ये नहीं कह सकते कि, आ, कि एग्जाम्पलरी कि मान लीजिए ये दूरी डिस्टेंस 10 किलोमीटर है तो ये अगर हमको 1 एम एम दिख रहा है तो जो 20 किलोमीटर है वो 2 एम एम दिखना चाहिए, ठीक है। वो एक एजम्पशन में इंडिया का मैप बना होता है, आपको पॉलिटिकल या फिजिकल जो भी आप देखते हैं। तो कहने का मतलब ये कि ये स्केलिंग की बात हो रही है, जब जो आपके एज पर स्केलिंग होंगे उसका मतलब ये होगा कि वो उसी डायमेंशन उसी रेशियो को शो करते हैं और मैप के ऊपर लिखा रहेगा कि कितने किलोमीटर स्क्वायर को कितना सेंटीमीटर या मिलीमीटर लिया गया है। जब आप छोटे छोटे थे तो आप सेवेंथ एट्थ की क्लास में ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन किया करते तो वहां लिखते थे one box equal to five centimetre, ठीक है। बॉक्स की अपनी डायमेंशन होती थी, for example that is one M M, तो हम उसको अपने अकॉर्डिंग रिलेट कर लेते थे। इसी तरह मान लीजिए कि वन सेंटीमीटर जो है वो टेन किलोमीटर के बराबर है। इसका मतलब अगर आपको मैप पर वन सेंटीमीटर दिख रहा है तो दैट इज टेन किलोमीटर, अगर आपका टू सेंटीमीटर दिख रहा है तो टू इंटू टेन किलोमीटर, अगर आपको थ्री दिख रहा है तो थ्री इंटू टेन, और अगर आप थ्री पॉइंट फोर दिख रहा है तो थ्री पॉइंट फोर इंटू टेन, मतलब जो स्केलिंग होती है उसका मल्टीप्लाई किया जाता है। क्लियर है? इसी तरह वापस जाते समय डिवाइड किया जाता है। दस किलोमीटर वन है तो बीस किलोमीटर टू होगा और चौंतीस किलोमीटर थ्री पॉइंट फोर होगा, तो दस से डिवाइड करके आप वापस पहुंचेंगे। तो जैसे अगर आपको स्केलिंग से बाहर आना है तो मैपिंग का मल्टीप्लाई होगा, और अगर आप एक्चुअल डेटा से मैप में जाना चाहते हैं तो स्केलिंग का डिवाइड होगा। वो मतलब आप समझ ही गए होंगे। समझ पा रहे हैं मेरी बात? नहीं समझ पा रहे? प्रैक्टिकली सोचिए तो समझ में आएगा। तो इस स्केलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मान लो मैं ये लिख दूं कि one M M equals to ten to the power seven kilometre, तो आप कहेंगे टू एम एम बराबर two into ten to power seven kilometre. Clear है? तो बात पूरी समझ गए आप। अब चला वापस आओ। क्वेश्चन कह रहा है जो पैमाना है वो ये वन बाई टेन लाख वहां पार्ट, वहां पार्ट मतलब टेन लाख किलोमीटर को वन किलोमीटर दिखाया जाएगा। क्लियर है? समझ रहे मेरी बात? इसको ऐसे भी शो किया जा सकता है, वन बराबर टेन लाख, ठीक, ऐसे भी लिखा जाता है और ऐसे भी लिखा जाता है, एक ही बात, ठीक है। ये स्केलिंग सिस्टम है जिसको इस तरह लिखा जाता है। कभी कभी ये रेशियो में लिखा रहता है one is to ten lakh, बात सब एक ही है, ठीक है। ये सारी बातें एक जैसी हैं, इनको सब एक बात कहेंगे, कोई अलग अलग बातें नहीं है। अब जरा हम वापस आए अपने क्वेश्चन पर और अपनी बात पर। क्वेश्चन ने बोला कि अब हम ये बात समझ गए, स्केलिंग आप सिस्टम समझ गए, किसी को इस बात में ना समझ में आए बताओ, उसने प्रैक्टिकली कुछ और सोचा हो कुछ और देखा तो बेशक पूछ सकता है। एग्री है? ठीक, फिर भी बात में ना समझ में आए कभी भी तो बताइएगा। वैसे मेरे हिसाब से हमने आपको अलग अलग एग्जांपल दे दिए जिससे आप ये बात पूरी समझ गए। एक्चुअल ये है, मैप पर ये है, जो कम होता है वो मैप पर होता है, जो ज्यादा होता है वो एक्चुअल होता है। कभी भी नॉर्मली मतलब प्रैक्टिकली मैप पर एक्चुअल से ज्यादा नहीं हो सकता। मतलब इंडिया का मैप इंडिया से बड़ा कैसे बनाओगे, कहाँ बनाओगे, बन ही नहीं पाएगा, बनाओगे पेपर पे ही। स्केलिंग इसीलिए की जाती है क्योंकि बड़ी चीजों को छोटे पेपर पे शो करना होता है, ठीक है। तो वापस आते हैं, इसी तरह ग्लोब वगैरह आप देखो, जो ग्लोब होता है ना, देखा ही होगा सबने, छोटा वाला नहीं तो जो स्टैंडर्ड आता है उस पर अगर आप ध्यान से देखो तो एक जगह जहाँ पे जगह खाली होती है वहाँ स्केलिंग लिखी होती है, हंड्रेड परसेंट लिखी होती है, ठीक है। उस स्केलिंग के अकॉर्डिंग आप आ, मतलब जो मतलब जो भूमि वगैरह की जानकारी रखते हैं, एस्ट्रोलॉजर वगैरह या एसेट्रा एसेट्रा बहुत सारे लोग, तो वो सभी उसको मैपिंग उसको नापते हैं, उसके अकॉर्डिंग वर्क करते हैं, तो वो अपनी स्केलिंग एक बना के रखते हैं। हम भी लोग भी लेते हैं, अगर कोई स्टैंडर्ड ग्लोब लेंगे तो उस पर वो स्केलिंग लिखी रहेगी। कुछ एग्जांपल्स हैं जिससे आप मैपिंग सोच सकते हो कि अच्छा ये मतलब है। बस वापस आओ, तो यहाँ पर ये आपका एक उस वर्ग किसी दर्शाने के वर्ग की भुजा क्या होगी, कह रहा है कि what is would be the side of the square kilometre showing some this square. मतलब एक स्क्वायर है, इंग्लिश में थोड़ा ठीक नहीं लिखा, आप समझिए मेरी बात। स्क्वायर जो है उसका एरिया है वो one six six four six four kilometre square है, एक्चुअल डेटा। तो इसकी एक्चुअल डायमेंशन ऑन मैप क्या होगी, किसी मैप पर दर्शाने उसकी भुजा क्या होगी, साइड क्या होगी। तो मैं जानता हूं, सभी लोग जानते होंगे, स्क्वायर का एरिया साइड स्क्वायर होता है। तो हम कह सकते हैं A square equal to this, तो A equal to under root of one six six four six four, ठीक, अंडर रूट बताओ फोर जीरो एट किलोमीटर। अब ये वही स्क्वायर रूट जो निकालना सिखाया तो उससे निकाली, डाउट लगे तो जनरल निकाले, वैसे आप उससे परफेक्टली निकालिए, ठीक। तो आपके सामने आया फोर जीरो एट किलोमीटर, ठीक। इसका मतलब जो एक्चुअल डेटा है वो फोर जीरो एट किलोमीटर है। इसका मतलब on map, on map this will be four zero eight into one by ten lakh K M, ठीक। लेकिन ऑप्शन में सेंटीमीटर में, तो जब ऑप्शन में सेंटीमीटर में है तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कराएंगे। तो इसको हम मल्टीप्लाई कराएंगे पहले किससे, फोर जीरो एट इंटू वन थाउजेंड और into hundred divide by one lakh, ठीक है, और सेंटीमीटर, बोलो सही है। अगर इस बात से आप सिंपली एग्री हैं तो आप पाएंगे क्या है, forty point eight centimetre on map, forty point eight, answer number B, ठीक। ये कोई शॉर्टकट एजम्पशन ऐसा क्वेश्चन नहीं था, अपने आप में इंडिविजुअल बात है। अब मैप से संबंधित कोई क्वेश्चन है आप कर लें, बस यही इंप्रूवमेंट है, ठीक, नोट करिए।
हो गया? तो नोट करिए जल्दी। कोई समस्या, किसी को कोई डाउट इस बात में भी? ठीक है, इससे संबंधित क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो क्वेश्चन जो भी हुए उससे मतलब नहीं है, अभी हम अगली क्लास में इसी तरह आगे बढ़ेंगे। लेकिन, अ, ऐसा कुछ भी नहीं है कि अब आपको कोई रूल बताने हैं या इस टाइप के क्वेश्चन बताने हैं तब उसके बाद आप सॉल्व करेंगे। आपका काम ये है कि अगली क्लास से जैसे हम लोग डाउट फॉर्म में चल रहे थे उसी तरह चलेंगे। कोई भी जिनका फर्स्ट डे हो या सेकेंड डे हो या पहली क्लास हो, कोई मतलब नहीं है इस बात से। आप क्वेश्चन लगाइए, आपको नहीं आया आप हाथ उठाएँ, धीरे धीरे आप उसके साथ फ्लो में आ जाएँगे। मतलब अगले, अभी आप चार सवालों में कोई सवाल ऐसा नहीं था जिसमें मैंने कोई रूल बताया हो, ये वैसे सामान्य सवाल थे, बस एक चैप्टर की शुरुआत थी। आज की क्लास में जो समय था उसमें भूमिका बना दी गई। अब अगली क्लास से आप क्वेश्चंस अच्छे से अटेम्प्ट करिए, जिनको आप ना बना पाए ना सॉल्व कर पाए उनको आप एज ए डाउट पूछें। कल समय के अकॉर्डिंग टेस्ट दीजिए। Okay, good.